sem ki sabzi को आपने कई बार बनाया होगा और कई बार खाया होगा, पर एक बार आप मेरे तरीके से सेम को बनाकर देखिए, बहुत ही टेस्टी बनती है और बिल्कुल यूनिक लगता है टेस्ट इसका। तो यहाँ पर मैंने ये देसी वाली सेम ली है और इसके करेंगे क्या हम, कच्ची सेम के ही जो रेसे होते हैं ना दोनों साइड से, उनको हमें निकाल कर पहले क्लीन कर लेना है, क्योंकि रेसे जब सब्ज़ी में आ जाते हैं तो उनका टेस्ट अच्छा नहीं लगता है। और सेम की कोई भी रेसिपी आप बनाइए उसके रेसे निकालने पड़ते हैं और बीच से अंदर से खोल कर भी देख लेंगे ताकि कोई कीड़े वगैरह ना हो उसमें, सेम में कीड़े वगैरह होते हैं। तो यहाँ पर आज जो मैं सेम की रेसिपी बनाने वाली हूँ बिल्कुल अलग तरह की बनकर तैयार होगी और इतना अच्छा टेस्ट आता है कि आप सारी सेम की सब्जियाँ भूल जाएंगे और आप हमेशा इसी तरह से सेम को बनाकर ट्राई करेंगे। और आपने अगर किसी को बनाकर खिला दी ना ये सेम की सब्ज़ी, यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी लगती है और वो आपकी तारीफ़ ज़रूर करेगा और आपसे रेसिपी पूछेगा। तो यहाँ पर करना क्या है, आपको टुकड़े अपने हिसाब से करने हैं, जितने भी आप छोटे या बड़े रखना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक सेम के तीन तीन टुकड़े कर लिए हैं। तो ये सेम बासी नहीं है, ये थोड़ी सी देसी वाली सेम है, इसलिए ब्लैक और ग्रीन दोनों कलर इसमें हल्के से होते हैं। तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, कटी हुई सेम में डालेंगे थोड़ी सी हल्दी और इसमें हल्दी के साथ जाएगी मिर्ची पाउडर। तो इन मसालों को यहाँ पर हमें मिलाकर पहले सेम को मैरिनेट करना है। तो यहाँ मैंने धनिया पाउडर डाल दिया है थोड़ा सा और अब मैं डाल रही हूँ दही यानी कि कर्ड। तो यहाँ पर हम दही लेंगे दो चम्मच और थोड़ी सी ऊपर से मैंने चिली फ्लेक्स डाली है। इससे ना जब आप इसको डालेंगे सब्ज़ी में तो बिल्कुल अलग तरह का टेस्ट लगेगा। और अब मैंने यहाँ पर लिया है हल्का गरम तेल, मतलब इतना गरम है कि हाथ ना जले, गुनगुना कर लिया इस तेल को, ठीक है। और यहाँ पर ये सरसों का तेल डालने के बाद इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस तरह से मिक्स करने से सेम में एकदम अलग तरह का फ्लेवर आ जाएगा। और ये देखिए सेम को हमने जो सेम है ना इसको मैग्नेट करके साइड में रख दिया। अब हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो कढ़ाई में मैंने लिया है सरसों का तेल। अब यहाँ डालेंगे हम आधा चम्मच जीरा। जीरा अच्छे से जब चटकने लगे तो यहाँ पर थोड़ा सा मेथी दाना भी ऐड करेंगे, क्योंकि सेम की तासीर को बादी बोला जाता है। और अब यहाँ पर तीन से चार चुटकी मैंने हींग डाल दी है। ये सभी चीज़ें जब अच्छे से भुनने लगे तो यहाँ पर हमने लिया है लहसुन। महीन कट करके लहसुन ले लीजिए और साथ में अदरक। अगर आप लहसुन प्याज नहीं खाते हैं तो सिर्फ अदरक ही डाल सकते हैं। अदरक से भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, क्योंकि मेन जो फ्लेवर आएगा जो हमने सेम को मैग्नेट करके रखा है उससे आएगा।
यहाँ पर मैंने एक हरी मिर्च को लंबा कट करके इस तरह से लिया है और रफली चॉप करके ले लिया है इस तरह से एक बड़े साइज़ का प्याज। इन सभी चीज़ों को अच्छे से सौटे करेंगे और अब इसमें डालेंगे हम बेसिक मसाले, haldi powder, dhaniya powder और मिर्ची पाउडर। तो यहाँ पर नमक ले लीजिए टेस्ट के अकॉर्डिंग। मिर्ची हमने यहाँ पर हरी भी इस्तेमाल की है और आगे भी हम सेम में जब मैग्नेट किया है उसको तो हम डाल चुके हैं मिर्ची, इसलिए मैंने यहाँ इस समय पर मिर्ची का इस्तेमाल नहीं किया है। एक टमाटर को मैंने कट करके डाला है, आप इसको पीस कर भी डाल सकते हैं यहाँ पर, जैसे आपकी इच्छा हो। अब यहाँ पर मैंने दो बड़े साइज़ के आलूओं को इस तरह से मोटा मोटा कट कर लिया और उन्हें धुलकर यहाँ पर डाल दिया है। इन आलूओं को हम पहले पका लेंगे। तो यहाँ पर इस तरह से मैं आलू ढक देती हूँ ताकि ये थोड़े से पक जाएँ। और यहाँ आप देखिए अभी सब्ज़ी का कलर आपको येलो सा लग रहा है क्योंकि यहाँ पर मैंने लाल मिर्च का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है, लेकिन जैसे ही ये मैग्नेट की हुई सेम जाएगी सब्ज़ी का कलर इतना अच्छा हो जाता है क्योंकि दही और मिर्ची ये सब्ज़ी में बहुत अच्छा कलर लेकर आते हैं, एकदम से चेंज हो जाता है कलर। तो आप एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जब आलू बहुत अच्छे से पक जाएं उसके बाद आपको सेम यहाँ पर ऐड करनी है, क्योंकि अगर आप पहले डाल देंगे तो सेम में दही है और आलू देर से पकेगा। इस समय नया आलू आ रहा है, ये देखिए। तो मैंने इसको धीमी आंच पर रख दिया था और दही और मिर्ची पाउडर की वजह से देखिए कितना बढ़िया सा यहाँ पर कलर आ गया है। ये सेम की रेसिपी बिल्कुल अलग है, बिल्कुल यूनिक है। एक बार आप बनाकर ट्राई ज़रूर करना। और मैं इसे धीमी धीमी आंच पर ही पका रही हूँ। यहाँ पर पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है मैंने और दही पड़ा है, इसलिए थोड़ा सा आप एक दो बार सेम को चेक कर लीजिए ताकि सेम अच्छे से पक जाए। वैसे जल्दी से सॉफ्ट हो जाती है और मेन हमें आलू को बहुत अच्छे से पकाना है, उसमें टाइम लगता है। तो आलू पक गया है अच्छे से, तब मैंने सेम को ऐड किया है। लेकिन अभी मुझे सेम में थोड़ी सी कसर लग रही थी तो मैंने इसको दो मिनट के लिए और ढक दिया और यहाँ पर हमारी चटपटी सी दही वाली सेम की सब्ज़ी तैयार हो गई है। ऊपर से हरा धनिया डालेंगे और इसको बढ़िया से सर्व करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक बाउल में इसे निकाल लेती हूँ क्योंकि मैं इसे दोपहर में लंच के लिए बना रही हूँ। आप इसके साथ दाल वगैरह भी बना सकते हैं और अगर आपको लंच में ले जाना है तो बच्चों के लंच बॉक्स में देना है तो आप दे सकते हैं पराठे के साथ। ख़ास तौर से ये पूड़ियों के साथ बहुत अच्छी लगती है सेम की सब्ज़ी। तो यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर से हरा धनिया डालेंगे और लीजिए बनकर तैयार है बिल्कुल यूनिक सी सेम और आलू की सब्ज़ी। पसंद आई हो रेसिपी तो लाइक कर दीजिएगा और अच्छी लग रही हो तो वीडियो को आगे शेयर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, फेसबुक पर फॉलो।